नमस्कार, I am doctor Hemraj, I am wellness consultant. आज हम स्ट्रेस के बारे में डिस्कस करेंगे। स्ट्रेस प्रेजेंट टाइम की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार स्ट्रेस के cases day by day increase हो रहे हैं। कोविड नाइन्टीन डिजीज़ के बाद स्ट्रेस के केसेस और ज़्यादा इंक्रीज़ हुए हैं और स्ट्रेस के कारण बहुत सारी बीमारियां होती हैं। आइए इसका मैकेनिज्म डिस्कस करते हैं। जब भी कोई एक्सटर्नल स्टिमुलस के कारण हम बुरा महसूस करते हैं, हमारी बॉडी में बहुत सारे हार्मोन सेक्रेट होते हैं। उन हार्मोन के सेक्रेट होने के बाद हमारा जो हार्ट रेट है वो इंक्रीज हो जाता है, हमारा जो ब्रीदिंग है वो फास्ट हो जाता है, ब्लड में ग्लूकोज रिलीज हो जाता है और स्वेटिंग हो जाती है। अगर ये कंडीशन ज़्यादा दिन रहती है तो हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो भी सप्रेस हो जाता है, यानी कि इम्यूनिटी भी वीक हो जाती है। और जब ये थ्रेट रिमूव हो जाता है, जो भी एक्सटर्नल स्टिमुलस है वो रिमूव हो जाता है, तो हमारी बॉडी में ये हार्मोन का लेवल नॉर्मल हो जाता है, जिसके कारण बॉडी नॉर्मल लेवल पे आ जाती है। लेकिन कई कंडीशन में जब एक्सटर्नल स्टिमुलस नहीं भी है तब भी बॉडी में ये हार्मोन सेक्रेट होते रहते हैं और ये लक्षण उत्पन्न होते रहते हैं और उसके कारण बहुत सारी बीमारियां होने के चांसेस रहते हैं। आइए डिस्कस करते हैं कौन-कौन सी बीमारियां क्रॉनिक स्ट्रेस के कारण होती हैं। अगर स्ट्रेस ज़्यादा टाइम रहता है तो हाइपरटेंशन होने के चांसेस रहते हैं, यानी कि ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। हार्ट की कई डिजीज़ेस हो जाती हैं, कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ या ब्लॉकेज की प्रॉब्लम, उसके चांसेस भी बढ़ जाते हैं। किसी को अस्थमा की प्रॉब्लम है तो स्ट्रेस के कारण उसके सिम्टम एग्रेवेट होना स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि स्ट्रेस के कारण जो सांस की नलियां होती हैं या जिसको ब्रोंकस कहते हैं उनकी कंस्ट्रिक्शन हो जाती है, जिसके कारण लक्षण ज़्यादा उत्पन्न हो जाते हैं। स्ट्रेस के कारण हैवीनेस ऑफ हेड या हेडेक की समस्या भी रहती है। अगर स्ट्रेस ज़्यादा टाइम रहता है तो depression, anxiety की प्रॉब्लम भी डेवलप हो जाती है। क्रॉनिक स्ट्रेस के कारण डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम भी आती है, क्योंकि क्रॉनिक स्ट्रेस के कारण एसिड की सेक्रेशन ज़्यादा होती है, जिससे बर्निंग एपिगैस्ट्रियम हो जाता है और लेटर ऑन अल्सर होने के चांसेस भी रहते हैं। एजिंग प्रोसेस भी एक्सेलरेट हो जाती है, मीन्स जो बुढ़ापे के लक्षण हैं वो जल्दी डेवलप होते हैं। इसके ट्रीटमेंट पार्ट में हम फाइट स्ट्रेस डिस्कस करेंगे, जो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट ड्रग है स्ट्रेस को कम करने के लिए और जो स्ट्रेस की टॉलरेंस पावर को इंक्रीज़ करती है। आइए इसके इंग्रेडिएंट देखते हैं। इसमें अश्वगंधा, तुलसी, पिपली और गुड़ुची है। अश्वगंधा, तुलसी के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च हुई है, जो कि स्ट्रेस को कम करने में हेल्पफुल है। गुड़ुची या गिलोय, ये भी स्ट्रेस को कम करने में हेल्पफुल है।
ये जितनी भी हर्ब्स हैं ये कॉर्टिसोल हार्मोन को नॉर्मल लेवल पे लाने का काम करती हैं और जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन होता है, जिसे हम फील गुड हार्मोन भी कहते हैं, ये उसकी सिक्रीशन करता है या उसके लेवल को इंक्रीज़ करता है, जिसके कारण जो स्ट्रेस के सिम्टम है वो कम होना स्टार्ट हो जाते हैं। ये हमारी स्ट्रेस से लड़ने की क्षमता को भी इंक्रीज़ करता है या स्ट्रेस टॉलरेंस पावर को बढ़ाने में भी हेल्प करता है। अगर हम इसके यूज़ की बात करें, 12 साल से ऊपर इसका यूज़ किया जा सकता है और एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम को लिया जा सकता है और मिनिमम तीन महीने हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो स्ट्रेस को कम करने के लिए और स्ट्रेस टॉलरेंस पावर को बढ़ाने के लिए हम फाइट स्ट्रेस का यूज़ कर सकते हैं। आयुर्वेदा की नॉलेज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you very much.